Gorakhpur जनपद में लोकसभा की 2 सीटें हैं, एक गोरखपुर सदर और दूसरा बांसगांव। बांसगांव अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। यहाँ पर वर्तमान में कमलेश पासवान सांसद हैं। इन्होंने हैट्रिक लगा दी है। 2009, 2014 और 2019 में ये चुनाव जीत चुके हैं। 2019 के चुनाव में इन्होंने सदल प्रसाद को लगभग 1,53,000 वोटों से हराया था। सदल प्रसाद बसपा और सपा के संयुक्त प्रत्याशी थे। यही नहीं, 2014 की 2009 की बात करें हम तो 2009 में भी ये करीब 1.25 लाख वोट से जीते थे और 2014 की जहाँ तक बात है उस समय भी 1,35,000 से इन्होंने सदल प्रसाद को हराया था। और ये 3 बार अब चुनाव जीतने के बाद चौथी बार दावेदारी में हैं। भाजपा में इनके अलावा और भी लोग हैं, जैसे जो मुंडेरा के 2 बार विधायक रहे हैं बेचन प्रसाद, वो भी दावेदारों की सूची में हैं। और एक शारदा देवी जो 4 बार विधायक रही हैं मुंडेरा बाजार से, उनके जो भतीजे हैं अमरनाथ पासवान, वो भी दावेदारों की सूची में शामिल हैं। वे भी दावेदारी भाजपा से कर रहे हैं। और जो भाजपा ने जो अपनी क्राइटेरिया बनाई है, जो अपना सर्वे अंदर से कर रहे हैं कि जो 3 बार या 75 साल से ऊपर है उसको इस बार प्रत्याशी नहीं बनाया जाएगा। इस क्राइटेरिया में देखा जाए तो कमलेश पासवान 3 बार सांसद रह चुके हैं और बीच में इनके ऊपर कुछ ज़मीन को लेकर के भी विवाद था, इनका नाम आया था, हालांकि इन्होंने उसमें शामिल होने से इनकार किया था। सूत्र बताते हैं कि यदि कहीं से भी इनका टिकट कटा तो ये अपने भाई जो बांसगांव से विधायक हैं उनके लिए दावेदारी पेश करेंगे कि ये नहीं लड़ पा रहे हैं तो इनके भाई लड़ें। और इसके अलावा कांग्रेस की जहां तक बात है, कांग्रेस और सपा के गठबंधन में बांसगांव की सीट कांग्रेस को मिल गई है। कांग्रेस के महावीर प्रसाद हैट्रिक के साथ सर्वाधिक 4 बार वहां से लोकसभा सांसद रह चुके हैं। हालांकि अब वह इस दुनिया में नहीं हैं, वो हरियाणा के राज्यपाल भी रहे हैं। तो यदि देखा जाए तो वहाँ जो दावेदार हैं कांग्रेस के, उसमें एक कमल किशोर कमांडो का नाम आता है, जो राजीव गांधी के कमांडो थे और गांधी परिवार के बेहद नज़दीक रहे हैं। वो बहराइच से कांग्रेस के सांसद भी रहे हैं और उनका जो गृह क्षेत्र है वो चौरी चौरा विधानसभा क्षेत्र है। चूँकि बांसगांव लोकसभा क्षेत्र में 5 विधानसभाएं हैं, बांसगांव, चिल्लूपार, चौरी चौरा, बरहज और रुद्रपुर, पांचों जगह पर भाजपा के विधायक जीते हुए हैं।
ऐसे में और देखा जाए तो कांग्रेस के लिए इस समय थोड़ा मुश्किल तो ज़रूर रहेगा, लेकिन वो तो भविष्य की बातें हैं। और जातिगत यदि समीकरण हम बताएं तो वहाँ मतदाताओं की संख्या करीब 21 लाख के आसपास है, जिसमें 9 लाख ओबीसी, 3 लाख एससी और 6 लाख के आसपास सवर्ण मतदाता हैं और 2 लाख मुस्लिम हैं। तो इस लिहाज से भी देखा जाए तो ओबीसी, एससी और जो सवर्ण मतदाता हैं इनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। और ये सीट लगातार 3 बार भाजपा को जा चुकी है। हालांकि कमलेश पासवान की जो माताजी हैं शोभावती पासवान, वो 1996 में सपा के टिकट पर जीती थी। कारण ये था कि वहीं पर 1995 में ओम प्रकाश पासवान जो उनके पति थे, बम विस्फोट में उनकी हत्या हो गई थी। उस सहानुभूति के नाते एक बार सपा वहाँ पर जीती है, नहीं तो कांग्रेस के बाद भाजपा ही लगातार जीतती आ रही है। भाजपा के ही सांसद राजनारायण पासी भी 3 बार जीते थे और उसके बाद कमलेश पासवान का है। तो अब अभी तक तो प्रत्याशिता घोषित नहीं हुई है भाजपा की तरफ से भी और किसी भी दल से भी कोई प्रत्याशी अपना घोषित नहीं किया है। अब इसी सप्ताह या इसी पखवाड़े में हो सकता है सभी लोग अपना घोषित कर दें और यदि कमलेश पासवान का टिकट कटता है तो उनका पूरा जोर होगा कि वो अपने भाई विमलेश पासवान को वहाँ से लोकसभा चुनाव लड़ाएं। कैमरामैन मुन्ना के साथ डॉक्टर सिंधु कुमार मिश्रा, TV9 Gorakhpur.